Hello everyone, very good morning and welcome to my new vlog. तो इधर टाइम है सुबह का करीब पौने छः का और मैं उठी थी सुबह पाँच बजे और साथ में अयान भी उठ गया था। अयान रूम में है और मैं फ्रेश वगैरह हुई, उसके बाद थोड़ी देर मैंने छत पे वॉक की, उसके बाद बस मैं नीचे आई और मैंने रख दिया है अपने लिए पानी, जी, ज़ीरे वाला पानी उबलने के लिए। आजकल मैं ना ज़ीरे वाला वाटर पी रही हूँ। पहले मैं नॉर्मल वाटर पीती थी, गर्म पानी ही पीती थी, बट नॉर्मल पीती थी, उसमें कुछ ऐड नहीं करती थी। अभी दो चार दिन से थोड़ी सी ना मेरी तबीयत वगैरह ख़राब हुई तो फिर मैंने ना ये ज़ीरे वाला वाटर पीना स्टार्ट कर दिया। इससे ना थोड़ा सा मेरा जो पेट है वो ठीक रह रहा है। तो बस ज़ीरे को ना मैंने रात को ही भिगा दिया था, एक तरफ ज़ीरे का पानी मैंने उबलने के लिए रख दिया, तब तक मैंने लगा ली पूरे घर में झाड़ू। तो इधर मैं पूरे घर में झाड़ू लगा लूँगी तो झाड़ू का काम निपट जाएगा। तो बस इधर लग गई है देखिए झाड़ू। उसके बाद फिर से मैं आ जाऊँगी किचन में, क्योंकि अब टाइम हो गया है नाश्ता बनाने का। तो बस आज नाश्ते में मैं बनाऊँगी पोहा, जिसके लिए मैं ना पोहे को वॉश करके रख दूँगी जब तक मेरा ज़ीरे वाला वाटर उबल रहा है। उसको ना बहुत अच्छे से उबालना है। जैसे अगर आप एक कप उबाल रहे हो ना, तो जब वो आधा कप रह जाए तब तक उसको उबालना है। तो बस इधर मैं पोहा निकाल लूँगी, पोहे को वॉश कर दूँगी और जब तक मेरे, मेरा ये पोहे का काम होगा ना, तब तक इधर मेरा ज़ीरे वाला पानी भी उबल जाएगा। तो बस इधर पोहा भी मैंने वॉश कर दिया, इधर मैंने जो ज़ीरे वाला पानी है वो भी उबल गया था, बस उसको मैं कप में निकाल लूँगी और इसको मैं पीऊँगी गरम ही गरम। जैसे हम लोग चाय पीते हैं ना सिप सिप करके, तो बस ऐसे ही पीऊँगी। मुझे ना बहुत ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम हो गई थी, जो इसलिए ना मैं जैसे ये ज़ीरे वाला पानी अब खाली पेट पीती हूँ ना, तो मुझे बहुत आराम है, मतलब बहुत ज़्यादा आराम मिला है मुझे इससे। तो बस, और साथ में इधर मैंने ये कुछ सब्जियाँ थी जो रात को चॉप कर ली थी, जो लाल वाला जो पत्ता गोभी आता है ना वो है, और साथ में है शिमला मिर्च, और उसकी बनाऊंगी मैं नूडल्स। तो फ़िलहाल तो अभी इधर मैं बनाऊंगी पोहा। पोहे के लिए जो सारे मसाले थे मैंने डाल दिए, मूंगफली डाल दी, अच्छे से भून लिया और पोहा रेडी हो गया। उसके बाद बस इधर मैं ना गर्म पानी में डाल दूंगी नूडल्स। अच्छा, पोहा जो है नाश्ते में हो जाएगा और ये जो नूडल्स है ना ये पतिदेव ले जाएंगे अपने टिफ़िन में आज। तो बस इधर नूडल्स भी उबल रहे थे, पोहा बन गया था, साथ में इधर मैंने चाय में दूध डाल दिया, चाय बन जाएगी, साथ के साथ इधर नूडल्स भी उबल जाएंगे। तो बस उसके बाद ना मैं निकाल लूँगी नाश्ता जो मैं हस्बैंड को दे दूँगी और जो अयान खाएगा और वो खाएंगे, मतलब वो अयान को भी खिलाते जाएंगे और ख़ुद भी खाते जाएंगे। आज ना मैंने दो कप चाय बनाई है क्योंकि हस्बैंड की भी तबीयत ठीक नहीं है, उन्हें भी बहुत कोल्ड हुआ है, तो इसलिए मैंने एक कप चाय उनके लिए भी बनाई। बस ये नाश्ता लेके जाऊँगी मैं रूम में, मैं भी साथ में बैठ के आराम से थोड़ी देर चाय पीऊँगी और ये लोग अपना नाश्ता करेंगे। तो बस नाश्ता वाश्ता करने के बाद फिर से मैं आ गई किचन में। इधर मुझे अब तैयार करना था अयान के लिए टिफ़िन जो स्कूल में जाएगा।
तो आज मैं उसको टिफ़िन में देने वाली हूँ आलू और प्याज का पराठा। तो मैं सिर्फ एक ही पराठा बनाऊंगी क्योंकि ये सिर्फ अयान के लिए है, हस्बैंड पराठा नहीं ले जाएंगे, वो लेके जाएंगे नूडल्स। तो बस एक पराठा मैं बनाऊंगी। तो बस इधर मैं अयान का पराठा रेडी कर दूंगी। अयान के लिए पराठा बनाने के बाद बस मैं तैयारी करूंगी नूडल्स बनाने की। अच्छा, ये सब करते करते ना करीब इधर बज गए थे सात, और बस देखिए इधर अयान का पराठा रेडी हो गया है, अयान के लिए पराठा रेडी हो गया है। बस अब इधर मैं नूडल्स बना लूँगी। तो मैंने ऑयल लिया है, उसमें ये सारी सब्जियां डाल दी हैं, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, प्याज, और इसको थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी उबले हुए नूडल्स, साथ में डाल दूँगी थोड़ा सा सोया सॉस, और उसके बाद डाल दूँगी ना चाउमीन वाला जो मसाला आता है ना वो डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो बस इधर नूडल्स भी बन के रेडी हैं। उसके बाद बारी आ जाती है अयान का टिफ़िन रेडी करने की। तो बस जो पराठा बनाया था वो रख दिया है, साथ में मैंने रख दिए हैं कुछ ग्रेप्स, साथ में रख दी है कैरेट, और जो नूडल्स बनाए थे तो मैंने वो भी साथ में रख दिया। और अयान के लिए जो अयान के टिफ़िन का जो फोक है ना वो मैं सेट कर रही थी, मतलब इन फ्रूट्स के बीच में कि कहीं पे वो एडजस्ट हो जाए। और अयान का टिफ़िन पैक हो गया था, साथ में हस्बैंड का भी मैंने टिफ़िन पैक कर दिया था, तो दोनों का टिफ़िन पैक हो गया था। उसके बाद अब कर लूँगी मैं क्लीनिंग, क्योंकि जल्दी से मुझे क्लीनिंग करनी है। उसके बाद साथ में मुझे भी gym निकलना है। अच्छा, इस टाइम ना हमारी, हम दोनों, हम, मेरी और अयान की टाइमिंग थोड़ी अलग अलग चल रही है। अयान जाता है सवा आठ बजे और मैं जाती हूँ gym के लिए नौ बजे, क्योंकि अयान के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं इसलिए वो घर से सवा आठ बजे निकल जाता है। तो बस इधर जल्दी से मैंने बेडशीट बिछा दी। अयान ने ना बेड पे, पूरे बेड पे पोहा गिराया हुआ था, तो बस उसको झाड़ के मैंने उधर साफ़ कर दिया। अब इधर मैं अयान के टिफ़िन जो है उसके बैग में रख दूँगी। उसके बाद बस बारी आ जाती है अयान को नहलाने की। तो बस इधर ये देखिए मैंने अयान को भी नहला दिया है <laughs> और बहुत मस्ती कर रहा था, पता है इस जब ये नहाता है ना तो ये कहता है कि मुझे बाथरूम में अकेला छोड़ दो और मुझे खुद से ही नहाने दो। तो बस इधर नहा के आ गया था। उसके बाद मैं अयान को रेडी कर दूंगी क्योंकि स्कूल जाने का टाइम हो गया था और ठीक सवा आठ बजे ना अयान घर से निकल जाता है।
तो अयान स्कूल के लिए निकल गया था। अब इसके बाद मेरे पास बचे थे सिर्फ 45 मिनट और 45 मिनट में मुझे अपने सारे काम ख़त्म करने थे। तो बस जल्दी से मैंने कर दी दोनों कमरों में, किचन में सब जगह धुलाई पानी डाल के। गर्मियाँ है ना, गर्मियाँ स्टार्ट हो गई है ना, तो अब मैं डेली ना धुलाई करने के बाद ही पोछा लगाती हूँ। तो बस मैंने पूरे घर में धुलाई कर दी। उसके बाद बस इधर जल्दी से मैं किचन साफ़ कर दूँगी, गैस स्टोव साफ़ कर दूँगी और जो सारे बर्तन हो गए थे ना, सारे बर्तन क्लीन कर दूँगी। मतलब मैं ना सारा काम करने के बाद ही जिम गई थी। तो बस इधर जो मेरे बर्तन थे वो भी वॉश हो गए। उसके बाद मैंने पूरे घर में लगाया पोछा, नहा धो के इधर मैंने दिया बाती भी कर दी। तो मैं हो गई थी, मतलब मेरा काम नौ बजे तक पूरा ख़त्म हो गया था। उसके बाद बस मैं रेडी हो गई जिम जाने के लिए। तो इधर ये देखिए नौ बज चुके हैं और बस मैं अपना बैग रेडी कर रही हूँ जिम का। उसके बाद बस मैं निकल जाऊँगी जिम के लिए। तो इधर टाइम है करीब पौने ग्यारह का। मैं आ गई थी जिम से। जिम से आते ही मैंने अपने लिए बनाए ओट्स, जिसमें मैंने डाले हैं फ्लैक्स सीड और पम्पकिन सीड। तो ये खाऊंगी। उसके बाद फिर मैंने अपने लिए बनाया था सैलेड, जिसमें मैंने लिए हैं बॉयल्ड चने, साथ में मैंने डाला है पनीर, टमाटर, प्याज और लाल वाला पत्ता गोभी। तो ये सब डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर मैं इसमें डालूँगी ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला और साथ में मैं इसमें डालूँगी हरा वाला नमक धनिया का, जो मैंने कुछ टाइम पहले घर पर ही बनाया था। इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है, कुछ भी डालने की एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इस नमक में ना मैंने सारी चीज़ें डाल के बनाया था। तो मैं आलू के जो पराठे हैं या किसी भी चीज़ में ना मैं आजकल ये बहुत यूज़ कर रही हूँ। तो इधर देखिए ये मेरा जो है पोस्ट वर्कआउट मील भी रेडी हो गया, साथ में इधर मैंने अपने लिए ग्रीन टी भी रेडी कर ली है। तो चलिए जी इस वाले वीडियो को अब मैं यहीं करूँगी एंड। मैं मिलूँगी आपसे एक अगले वीडियो में। वीडियो अगर कहीं भी पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.